हेलो गाइस, मैं मनीष आपका स्वागत करता हूं Knowledge TV पर। और आज का जो वीडियो होगा यह बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि मैं इसमें आपको बताऊंगा कि हमारे मोबाइल में भी हम किस तरह से 3D मॉडलिंग कर सकते हैं। अब इसके लिए कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी मनचाही शेप, मनचाही डिज़ाइन इजीली मोबाइल में क्रिएट कर सकते हैं अगर आप Knowledge TV के साथ जुड़े हुए हैं तो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ ही साथ प्रेस करें बेल आइकन को, ताकि जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनकी अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। और मैं एक बात और कहना चाहूँगा यार गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक करना मत भूलो यार, आपका ये एक लाइक ही मुझे मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो अब ज़्यादा देरी नहीं करते हुए मैं सीधे मुद्दे की बात पे आता हूँ। इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से 3D मॉडल बनाएंगे, ये जो शेप आप देख रहे हैं ये सारी हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं और बहुत ही ईजीली आप ये सारी शेप्स इजीली क्रिएट कर पाएंगे। और इस 3D मॉडल को कैसे डाउनलोड करना है, कहाँ से ये हम ये कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ इसके काफ़ी फीचर हैं जिनको भी मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये एक बेसिक वीडियो रहेगा और बाद में बड़े-बड़े 3D मॉडल्स किस तरह से बनते हैं वो आपको मैं बता, बनाना बताऊँगा। तो गाइस, इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हम ओपन करेंगे प्ले स्टोर, और प्ले स्टोर के अंदर आपको लिखना है W U W I D O. ये जो आप देख रहे हैं W U W E I D O, ठीक है, ये लिखेंगे। उसके बाद जब आप सर्च करोगे इसको तो जो ऐप निकल के आएगा वो यही होगा, ठीक है। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो इसका बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे आज। इसमें किस तरह से शेप वगैरह बनाते हैं, यहाँ से इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और इसमें जो प्लस का आइकन आप देख रहे हैं, यहाँ पे सबसे पहले दबाएंगे प्लस का आइकन में। ये दबाने के बाद आपके पास कुछ ऐसा दिखाई देगा स्क्रीन के ऊपर, जिसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये इसमें अलग-अलग इसका प्लेन सेलेक्ट करने के लिए, व्यू सेलेक्ट करने के लिए, जैसे देखिए मैं यहाँ पर राइट साइड करूँगा तो ये हो गया। इसमें अलग-अलग व्यू आप यहाँ से देख सकते हैं, लेकिन मैं ये यूज़ करता हूँ। यहाँ पे देखिए ये जो दिख रहा है आपको सेटिंग जैसा आइकॉन, इस पर क्लिक करेंगे और इसमें टॉप व्यू सेलेक्ट कर लीजिए। टॉप व्यू में हमें एक्स और वाई एक्सिस मिल जाता है, जेड एक्सिस ऊपर रहता है। देखिए ये जेड एक्सिस ऊपर है और एक्स और वाई, एक्स और वाई एक्सिस में हम इसमें काम कर सकते हैं, ठीक है। टॉप व्यू, तो टॉप व्यू सेलेक्ट करके ही मैं करता हूँ। और जो इसके अलग-अलग फीचर हैं उनके बारे में बता देता हूँ। बेसिक जो चीज़ें हैं इसमें कवर कर दूंगा, उसके बाद नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसमें हम मॉडल भी साथ के साथ बनाते जाएंगे। यहाँ पे आप ये सबसे पहले लाइन वाला देखिए किस तरह से लाइन करते हैं। ये पॉइंट है, जैसे कहीं पे कोई पॉइंट आपको बनाना हो तो आप पॉइंट बना सकते हैं। दो तरीके हैं पॉइंट बनाने के। एक तो देखिए पॉइंट कहीं पे भी बनाना हो इसके पॉइंट की वैल्यू यहाँ पे स्क्रीन पे आप टच करके भी ला सकते हैं। जैसे मेरे को यहाँ पे पॉइंट रखना है, अपने आप वैल्यू आ गई। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉइंट की वैल्यू ऑटोमेटिक आ गई। लेकिन दूसरा तरीका यह है कि आपको एक्स में और वाई में वैल्यू भी डाल सकते हैं आप। मान लो कि मेरे को एक्स में प्लस में करना है बीस एम एम पे और वाई में मुझे करना है सौ एम एम पे, तो यहाँ पे अपने आप ही पॉइंट हो जाएगा। ये देखिए ये एक्स में बीस और वाई में सौ, ठीक है। इस तरह से पॉइंट दो तरीके से बना सकते हैं। ये देखिए इसके बाद है ये लाइन, लाइन वाला feature, line start point same point की तरह स्टार्ट पॉइंट आप एक तो मैनुअली टच करके भी यूज कर सकते हैं और वैसे भी इसको स्टार्ट पॉइंट अगर आपको मान लो सेंटर से लेना हो, इस पॉइंट से लेना है, मान लो ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं यहाँ पे ये वाला टॉप व्यू मैंने फिर से कर दिया, तो ये वाला जो पॉइंट आप देख रहे हैं, मान लो ये लाइन के स्टार्ट पॉइंट करना है तो यहाँ पे आपको प्रेस करके रखना है। ये जो देखिए आप ये रेड कलर का आ रहा है, ये सर्किल जहाँ पे जाएगा वहीं स्टार्ट पॉइंट होगा। अब यहाँ पे कर दिया तो ये स्टार्ट पॉइंट ये हो जाएगा, लाइन का स्टार्ट पॉइंट। अब देखिए यहाँ पे लाइन का एंड पॉइंट मांग रहा है, तो लाइन का एंड पॉइंट आप जहाँ करेंगे वहीं पे लाइन का एंड पॉइंट हो जाएगा। देखिए जहाँ पे भी, और यहाँ पे आप मैनुअली टाइप करके भी लाइन का डाल सकते हैं स्टार्ट पॉइंट एंड पॉइंट। ये पॉली लाइन्स हैं, पॉली लाइन्स स्टार्ट पॉइंट मान लो स्टार्ट मेरे को सेंटर से ही करना है, X zero Y zero Z zero, ठीक है, तीनों वैल्यू डाल दी, यहाँ से स्टार्ट होगा। उसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हम डाल सकते हैं, मान लो मेरे को नेक्स्ट पॉइंट डालना है इसमें एक्स में मुझे चाहिए पचास, ठीक है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे रिलेटिव में आ रहा है, इसको अगर आपको यूज लेना हो तो एब्सोल्यूट में भी ले सकते हैं। रिलेटिव में मतलब जो ये प्रीवियस पॉइंट है, जो ये पॉइंट है यहाँ से वो वैल्यू रीड करेगा। जैसे वाई में मेरे को अब सौ करना है, ठीक है, वाई में मैंने सौ कर दिया, ये सौ एम एम पे हो गया। अब एक्स में और मैं बीस करूँगा तो ये सेंटर से बीस नहीं जाएगा, ये जो इसका प्रीवियस पॉइंट है यहाँ से बीस आगे जाएगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ये बीस आगे बढ़ा, इसको मैंने कर दिया, ये देखिए, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको एब्सोल्यूट कर देता हूँ, यहीं पे देखिए अगर इस रिलेटिव को मैं कर देता हूँ एब्सोल्यूट, तो अब ये सेंटर से रीड करेगा। अब देखिए मैं एक्स बीस करता हूँ, एक्स में बीस, और लाइन देखो पीछे आ गई, ये देखिए टॉप व्यू, और यहाँ पे देख सकते हैं ये लाइन एब्सोल्यूट में पीछे की तरफ। एब्सोल्यूट और रिलेटिव में यही अंतर है, आप ये याद रखना है क्योंकि ये चीज़ें आगे आपको बहुत काम आने वाली हैं। अब ये पॉली लाइन आप ऐसे भी करके बना सकते हैं इजीली कोई भी स्ट्रक्चर।
बना सकते हैं पॉली लाइन से डायरेक्ट लाइन करके। और आपको लास्ट में ये जो राइट क्लिक है इस पर क्लिक करके और ये सारी लाइंस बन जाएंगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये अंडू का ऑप्शन है, यहाँ से आप अंडू कर सकते हैं इनको। ये देखिए पॉली लाइन अंडू हो गई, ये लाइन कट, ये पॉइंट कट, ये पॉइंट कट, ये सारे अंडू हो गए। और ये देखिए इसको आगे भी कर सकते हैं इधर से, जो जो हमने अंडू किया उसको आगे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये पॉली लाइंस और पॉइंट और लाइन का आपको पता चल गया होगा। नेक्स्ट इसमें ये आर्क का ऑप्शन है, देखिए ये वाला। तो आर्क कैसे, आर्क का स्टार्ट पॉइंट और मिड पॉइंट और लास्ट पॉइंट देना होता है। मान लो आर्क का स्टार्ट पॉइंट मैंने ये दे दिया, मिड पॉइंट यहाँ पे और लास्ट पॉइंट यहाँ पे। तो इस तरह से आप आर्क इजीली बना सकते हैं, कोई भी आर्क, ठीक है। और ये उसके बाद नेक्स्ट है टेंजेंट आर्क। टेंजेंट आर्क में दो पॉइंट ही देने होते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट और लास्ट पॉइंट। टेंजेंट आर्क है, टेंजेंट आर्क यहाँ से लेते हैं, किसी भी जॉब पे ले गई यहाँ से, और इसका एंड पॉइंट ये ले, ये सर्किल कंप्लीट हो गया। टेंजेंट आर्क इस काम में आता है, ठीक है। तो टेंजेंट आर्क के बाद में इसमें जो दे रखा है यहाँ पे देखिए ये वाली लाइन स्प्लाइन लाइन है, स्प्लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट और उसका नेक्स्ट पॉइंट और उसके बाद इसका नेक्स्ट पॉइंट, तो इस तरह से कर्व हो जाएगी। ये नेक्स्ट पॉइंट, फिर नेक्स्ट पॉइंट। जैसे भी आपको अगर इस तरह की स्ट्रक्चर बनानी होती है तो इसके लिए स्प्लाइन लाइन काम में आती है, ठीक है। इसके बाद ये सर्किल है, सर्किल का सेंटर पॉइंट मांगता है। सर्किल का सेंटर पॉइंट आप मैनुअली डाल भी सकते हैं और सर्किल की बाउंड्री पॉइंट में कितने का आपको सर्किल बनाना है वो चीज़ आपको सर्किल बाउंड्री पॉइंट में डालनी होती है। जैसे मान लो आपको बीस एम एम का सर्किल बनाना है, इसको मैं अंडे कर देता हूँ, ठीक है। मान लो सर्किल बनाना है मुझे यहाँ पे, ठीक है, और इसकी बाउंड्री पॉइंट मतलब कितने डाया का बनाना है मुझे, मान लो सत्तर एम एम डाया का सर्किल बनाना है तो क्या करना होगा, पैंतीस की उसकी रेडियस डालूंगा, इस पर रेडियस वैल्यू डालते हैं। पैंतीस एम एम मैंने डाला तो मतलब सत्तर एम एम डाया का सर्किल बनेगा। ये कैसे पता चलेगा, यहाँ पे देखिए मेजर करने का ऑप्शन भी है, यहाँ पे ये इंची टेप जैसा आपको दिख रहा है, मेजरिंग टेप, यहाँ पे क्लिक कीजिए और ये देखिए ये लाइन वाला है, इस पर क्लिक कीजिए और इसका स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट इसकी बाउंड्री पे सेलेक्ट कर लो और एंड पॉइंट देख सकते हैं आप, एंड पॉइंट भी ये देखिए 69 पॉइंट, ये 70 तक जाएगा, एग्जैक्ट सेंटर टू सेंटर जब लग जाएगा तो पूरा 70 आ जाएगा। ये देखिए आप 70 है। तो इस तरह से जब सर्किल बनाते हैं तो इसमें रेडियस वैल्यू डालेंगे नहीं। ये देखिए ellipse rectangle, ellipse centre point ellipse के लिए इक्लिप्स बाउंड्री पॉइंट आप वैसे डाल भी सकते हैं और इसमें बना भी सकते हैं। इक्लिप्स आपको जैसे बनाना हो, एक्स में कितना, वाई में कितना, उस हिसाब से आप डाल सकते हैं जैसे आपको चाहिए, ठीक है।
अंडाकार आकृति के लिए या फिर एग्जैक्ट सर्किल भी इससे बन जाता है। रेक्टेंगल स्टार्ट पॉइंट रेक्टेंगल बना सकते हैं। रेक्टेंगल के स्टार्ट पॉइंट क्या स्टार्ट पॉइंट मांगेगा, ये रेक्टेंगल के स्टार्ट पॉइंट है। रेक्टेंगल का जो कॉर्नर एंड पॉइंट है वो, और उसके बाद में ये इस तरह से रेक्टेंगल बन जाएगा, ठीक है। और इसके बाद में जो आप देखेंगे ये यहाँ पे सरकमस्क्राइब्ड पॉलीगॉन के लिए है। कितने फेस आपको चाहिए वो अलग अलग। मान लो मेरे को ऑक्टागोनल चाहिए, आठ फेस आठ ऑक्टागोनल कर दिया और ये सेंटर पॉइंट, और उसके बाद मैं ऑक्टागोनल बना रहा हूँ यहाँ पे। इस तरह से आप जैसे भी आपको चाहिए उस तरह का बन सकता है। ये इंस्क्राइब्ड है, इंस्क्राइब्ड किस तरह से बनेगा यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें भी आप अगर बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। मान लो मेरे को ये दस इसमें ये चाहिए तो ये देखिए, तो इस तरह से ये सारे बना सकते हैं। तो गाइज मैं आपको अलग-अलग शेप बनाने इसमें बता देता हूँ एक्सट्रूड किस तरह से किस शेप को किया जाता है। मान लो मेरे को कोई सिलेंड्रिकल पार्ट यहाँ पे बनाना है, तो सिलेंड्रिकल पार्ट बनाने के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे इजीली बना सकता हूँ। यहाँ पे देखिए ये अलग-अलग शेप बनाने के लिए ये दे रखी है। यहाँ से ये जो देख रहे हैं ये थर्ड नंबर पे जो बॉक्स है यहाँ पे क्लिक कीजिए और ये देखिए ये सबसे पहले यहाँ पे बॉक्स अगर आपको बनाना है तो बॉक्स का देखिए स्टार्टिंग कॉर्नर पॉइंट देना होता है। मान लो कॉर्नर पॉइंट मैंने सेंटर से ही दे दिया, ये मेरा कॉर्नर पॉइंट है, इन पर क्लिक करके X zero Y zero Z zero, ठीक है। उसका सेकंड कॉर्नर पॉइंट मान लो मेरे को यहाँ पे देना है, ये यहाँ पे आप इसको प्रेस करके रखेंगे तो उधर ही इसका सेकंड कॉर्नर मतलब लास्ट कॉर्नर जितनी आपको चौड़ाई देनी है उस हिसाब से एक्स में और वाई में आप दे सकते हैं, ठीक है। और बॉक्स की जो हाइट देनी है जेड में कितना ऊंचा उठाना है, मान लो मेरे को पचास एम एम हाइट पे बॉक्स बनाना है, यहाँ पे जेड में पचास डाल दीजिए, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे प्लेन अलग अलग है। और इस तरह से आप देख सकते हैं ये रेक्टेंगल पार्ट बन गया, बॉक्स बन गया, ठीक है। तो इसी हिसाब से अब मान लो आपको कोन बनाना है तो कोन के लिए क्या करेंगे आप, यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे ये कोन के लिए दे रखा है कोन, कोन का सेंटर पॉइंट क्या होना चाहिए, मान लो यही है, इस बॉक्स के ऊपर ही मेरे को बनाना है, सेंटर पॉइंट ये है। रेडियस क्या होगी, कोन की रेडियस डाल दो, मेरे को पचास एम एम रेडियस का कोन बनाना है। और कोन की हाइट क्या डालनी है भाई, ठीक है हाइट डाल देते हैं, मेरे को सौ एम एम का कोन चाहिए हाइट में, ठीक है। यहाँ पे करके और यस इस पे क्लिक कर दीजिए, ये देखिए ये कोन बन गया है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ट्रंकेटेड कोन है, ट्रंकेटेड कोन भी सेम उसी तरह से आप बना सकते हैं कहीं पे भी इजीली, और इसको जिस तरह से बनाना हो आप बना सकते हैं।
ये देखिए ट्रंकेटेड कोन इस तरह का कुछ बनता है, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे देखिए ये सिलेंडर के लिए है, ये जो ऑप्शन है ये देखिए यहाँ पे सिलेंडर के लिए है। सिलेंडर का जो सेंटर पॉइंट बनाना आपको, मान लो जहाँ से भी तो आपको सिलेंडर बनाना है, सिलेंडर का सेंटर पॉइंट दे दो। ये मान लो मेरे को ये सिलेंडर का सेंटर पॉइंट है, सिलेंडर कितने का बनाना है, मान लो आपको 100 एम एम डाया का सिलेंडर बनाना है तो 50 एम एम उसकी रेडियस होगी, ठीक है। सिलेंडर का रेडियस पॉइंट और उसकी हाइट कितनी करनी है, मान लो मेरे को 200 एम एम हाइट का सिलेंडर चाहिए, 200 एम एम हाइट का सिलेंड्रिकल पार्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बन गया है, ठीक है। और ऐसे ही यहाँ पे ये देखिए स्पेयर बनाने के लिए sphere centre point, sphere radius point, ये सब सबसे पहले स्पेयर का सेंटर पॉइंट मांगेगा। मान लो मेरे को स्पेयर यहाँ पे बनाना है, उसका सेंटर पॉइंट है, स्पेयर का रेडियस पॉइंट मेरे को इतना बड़ा स्पेयर बनाना है, ये लो जी ये बन गया स्पेरिकल पूरा गोल, ठीक है। स्पेयर बन गया है। ये देखिए ये टोरस सेंटर पॉइंट के लिए टोरस का सेंटर पॉइंट मान लो मेरे को ये टोरस का सेकंड पॉइंट ये है और टोरस का थर्ड पॉइंट मेरे को ये चाहिए, मान लो ये ये वाला, ठीक है जी, ये लो ये टोरस भी बन गया। इसी तरह से इसमें बहुत सारी ये शेप दी हुई हैं जो आप आराम से बना सकते हैं। ये देखिए वेजेस, ये पिरामिड के लिए, पिरामिड का first second and third point आपको देना होता है। ये इसकी हाइट के लिए, मान लो इतना बड़ा मेरे को पिरामिड चाहिए तो देखिए ये पिरामिड, इस तरह से ये शेप इजीली आप बना सकते हैं। इसमें शेप बनाने के लिए काफ़ी शेप इसमें ऑलरेडी दे रखी है। ट्रंकेट, ये ट्रंकेटेड पिरामिड के लिए इसकी हाइट ये लीजिए जी, ये देखिए ये ट्रंकेटेड पिरामिड, ठीक है।
तो गाइज ये इस ऐप के बेसिक कुछ ही फीचर है, लेकिन और भी बहुत सारे फीचर है जिनकी आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। उनकी चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि यह वीडियो बहुत ही लंबा हो गया है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल भी न करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसा था।